जय हिंद। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे MES और बीआरओ के रिगार्डिंग। आपको यहाँ पे बता दें यह जो दोनों ऑर्गेनाइजेशन है यह Indian Army के अंतर्गत ही आता है। तो इस वीडियो में आज हम जानेंगे MES और बीआरओ क्या होता है और इसका क्या काम है। कोई भी कैंडिडेट इसमें चयनित होना चाहते हैं तो उन्हें क्या Eligibility Creteria जो है पूरा करना होगा, जैसे कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन कितनी होनी चाहिए, एज लिमिट कितनी रखी गई है, एग्जाम कैसे होती है, इसमें निगेटिव मार्किंग कितनी रखी गई है इत्यादि के बारे में। और लास्ट में हम चर्चा करेंगे इसमें आप चयनित आप होते हैं तो आपको कितनी सैलरी स्टार्टिंग होती है, साथ ही साथ कैंटीन मेडिकल इत्यादि की Facility मिलती है या फिर नहीं मिलती है, लीव एंड लिविंग की क्या सुविधा है इसके बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले जानते हैं कि MES होता क्या है। MES कहे तो मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज का जो काम होता है, जो भी कंटोनमेंट एरिया होता है वहाँ पे जो भी बिल्डिंग वगैरह होती है उसे बनाने का काम जो है MES करता है। जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं, मिलिट्री कंटोनमेंट एरिया में जितने भी आर्मी का एरिया होता है, चाहे वह अर्धसैनिक बल हो या फिर सैनिक हो, जैसे आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, उसके अंतर्गत जितने भी बिल्डिंग आती हैं सभी जो है बिल्डिंग बनाने का काम MES ही करती है। चाहे वह गेट का काम हो या फिर लिव एंड लिविंग का जो रूम वगैरह हो या फिर कहीं भी बंकर लड़ाई के दौरान कुछ भी बनाने का जो काम होता है वह MES के अंतर्गत ही, कंटोनमेंट के अंतर्गत या फिर कंटोनमेंट की जो जहाँ ज़रूरत होती है बिल्डिंग बनाने के या फिर उसे रिपेयरिंग करने की, तो ये सब MES ही करती है। यानी कि मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस एक ऑर्गेनाइजेशन है, यही काम करती है और जब बिल्डिंग तैयार हो जाती है तो उसे हैंड ओवर जो है Indian Army को कर देती है। अब चलिए बात करते हैं बीआरओ की। तो साथियों बीआरओ बोले तो यहाँ पे बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन कहा जाता है। जैसे कि इसके नाम से ही इसके काम जो है पता होता है। इसका जो काम होता है बॉर्डर एरिया में जितने भी रोड या फिर पुल इत्यादि की ज़रूरत होती है तो वहाँ ये बनाने का काम करते हैं। जैसे कहीं भी कोई ब्रिज की ज़रूरत हो तो ब्रिज बनाने का काम करते हैं और कहीं भी रोड की रिक्वायर अगर होती है, जैसे कि Indian Army को एक जगह से दूसरे जगह जाने या फिर पहाड़ी क्षेत्र में काफ़ी कुछ से सामान वगैरह लेके मूव करना पड़ता है, जाना पड़ता है, तो ऐसे में नए रोड की ज़रूरत हो तो नए रोड बनाने की काम करती है बीआरओ, या फिर उस रोड की रिपेयरिंग की अगर ज़रूरत हो तो वह रिपेयरिंग करने का भी जो काम है वह बीआरओ करती है। और जब यह रोड बन जाता है तो आप वहाँ पर देख सकते हैं यह बीआरओ के हैंड ओवर हो जाता है और इसकी मेंटेन करने की भी कोई जिम्मेदारी है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ही करती है। तो यहाँ पर आप ये समझ गए MES क्या है, बीआरओ क्या है और ये दोनों ऑर्गेनाइजेशन का काम क्या है। हम आपको एक चीज़ यहाँ पे बता दें, यह जो दोनों ऑर्गेनाइजेशन है Indian Army को बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट करती हैं, क्योंकि ज़रूरत पड़ने पे काफ़ी मदद करती है और जल्द से जल्द काम पूरा करके यह Indian Army को सौंप देती है। अब चलिए अब बात करते हैं जो भी कैंडिडेट इसमें चयनित होनी चाहते हैं उनकी यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए।
तो यहाँ पे हम सबसे पहले बात करते हैं MES में आप चयनित होना चाहते हैं तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है, आप अगर सिविल इंजीनियरिंग आप अगर सिविल इंजीनियरिंग या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग या फिर इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग में बीई, बीटेक या फिर डिप्लोमा करके रखे हैं, यानी कि तीनों में से कोई एक चीज़, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं और आपको इसमें ट्राई करना चाहिए। वहीं बीआरओ की अगर हम बात करें तो बीआरओ में आपको जो है मैकेनिकल इंजीनियरिंग या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में बीई, बीटेक या फिर डिप्लोमा आप अगर कर चुके हैं तो आप बीआरओ में अप्लाई कर सकते हैं। और इसकी एग्जामिनेशन की बात करें तो एग्जामिनेशन जो फर्स्ट पेपर होता है वह सीबीटी होता है, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड आपका टेस्ट लिया जाएगा, जिसमें निगेटिव की अगर हम बात करें तो यहाँ पे 0.25 की निगेटिव रहती है। और जो कैंडिडेट फर्स्ट पेपर में वो अटैम्प्ट कर जाते हैं, यानी कि पास कर जाते हैं, तो उन्हें सेकेंड पेपर देने का मौका मिलता है। एज लिमिट की यहाँ पे हम बात करें तो दोनों ऑर्गेनाइजेशन में जाने के लिए जो एज है, लिमिट है, वह सेम रखा गया है। जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पे जो मैक्सिमम है तीस ईयर्स है और ओबीसी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे तैंतीस ईयर्स है और एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे थर्टी फाइव ईयर्स यहाँ पे रखी गई है। अब हम यहाँ पे बात करते हैं जो भी कैंडिडेट MES या फिर बीआरओ में सिलेक्शन ले लेते हैं तो उनको सुविधा जो है किस प्रकार से मिलती है। सबसे पहले आपको बता दूं, जो भी MES में सिलेक्शन लेते हैं उन्हें यहाँ पे एक गाड़ी मिलती है जो कि साइट पे जाके विजिट करने के लिए वहाँ पे ड्राइवर और एक गाड़ी की रिक्वायर होती है जो Indian Army पूरा कर देती है, यानी कि MES जो ऑर्गेनाइजेशन वो पूरा कर देती है साइट विजिट करने वगैरह के लिए। उसी प्रकार बीआरओ को भी है, जो भी कैंडिडेट्स में सिलेक्शन लेंगे तो उनको भी गाड़ी मिलती है जिसमें साइट पर विजिट करने के लिए वहाँ पर देख रेख करने के लिए ड्राइवर और गाड़ी मिल जाती है। अब इसमें Facility की बात करें तो सबसे पहले हम यहाँ पेमेंट की बात करें तो जब आप चयनित होंगे तो शुरुआती दौर में आपका चालीस थाउजेंड के समथिंग जो है आपका पेमेंट स्टार्ट हो जाती है। वहीं इसकी कैंटीन सुविधा की बात करें तो जो एक सोल्जर की मिलती है, यानी कि Indian Army सोल्जर को एक सुविधा मिलती है कैंटीन का, उतना ही सुविधा आपको यहाँ पे मिल जाती है, जो कि एक अच्छे अच्छे ले से अच्छे प्रोडक्ट जो है कम रेट में यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। उसके बाद मेडिकल की हम बात करें तो मेडिकल सुविधा जो है, जो भी Indian Army के सोल्जर को जितनी मेडिकल सुविधा मिलती है वो भी आपको मेडिकल सुविधा यहाँ पे मिल जाती है। और इसके बाद आपकी जो फैमिली के कुछ सदस्य को भी ये मेडिकल सुविधा दी जाती है। और इसकी लीव एंड लिविंग की बात करें तो आपको इसमें छुट्टी भी दी जाती है जिसमें किसी प्रकार का कोई पेमेंट कट नहीं होती है। और लास्ट में हम बात करते हैं लिविंग की। लिविंग की अगर हम बात करें तो आपकी जहाँ कंटोनमेंट एरिया है तो वहाँ पे अगर आप रहना चाहते हैं तो रह सकते हैं, या फिर सिविल में रहना चाहते हैं सिविल में अपना रूम लेकर रह सकते हैं। बट वहाँ पे आपकी जो अलाउंस है, जैसे कि रूम अलाउंस या फिर हाउस अलाउंस जो भी बोलिए, ये आपको ये आपको बी आर ओ या फिर MES के अंतर्गत ये आपको अलाउंस जो है वो क्रेडिट कर दिया जाता है और ये पेमेंट जो है आपके अकाउंट में चल जाता है।
तो जो भी इस प्रकार के क्वालिफिकेशन कैंडिडेट अपना ले लिए हैं, जो भी बच्चे इसमें जाना चाहते हैं तो ट्राई कर सकते हैं। इसकी अगर हम फॉर्म की बात करें तो समय समय से जो है इंडियन आर्मी दोनों ऑर्गेनाइजेशन को वैकेंसी देती है और वैकेंसी पे उसकी जो चयनित चयन प्रक्रिया वह चालू होता है और चयनित बच्चे होते हैं और इसमें नौकरी लेते हैं। तो हम उम्मीद करते हैं कि ये इस जानकारी आपको काफ़ी नॉलेजफुल होगी। फिर भी कोई आपका डाउट है तो कमेंट कर सकते हैं। जय हिंद।